Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे गाजर और मटर की सब्जी। बहुत ही आसान सी रेसिपी के साथ शानदार सब्जी बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सबसे पहले हम सब्जी के लिए पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। तो हमने यहाँ पर एक छोटी साइज़ की प्याज ली है, साथ ही में एक मीडियम साइज़ का टमाटर और दो हरी मिर्च ली है। अगर आप छोटी हरी मिर्च ले रहे हैं तो एक ले लें। तो दो से तीन टेबलस्पून पानी ऐड करके हम मिक्सी में इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। और अब एक पैन में तीन टेबलस्पून तेल गरम करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून जीरा। जीरा चटकने के बाद हमने जो प्याज, टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट बनाकर रखा है उसे इसमें ऐड कर देंगे। और इसी के साथ हम इसमें एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। मिला लेंगे इसे और लो फ्लेम पर तेल में इसे अच्छे से भून लेंगे। क्योंकि हमने यहाँ पर प्याज को पीस कर ऐड किया है तो इसका कच्चापन दूर करना ज़रूरी है। तो हमने इसे लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट के लिए भून लिया है। इस स्टेज पर हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। सूखे मसालों में हमने यहाँ पर ली है एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार या फिर हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर और एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। अगर आप पेस्ट बनाते वक्त उसमें छोटी हरी मिर्च ऐड करेंगे तो आप लाल मिर्च की क्वांटिटी थोड़ी सी कम कर दें। और वैसे भी गाजर में थोड़ी सी मिठास होती है तो उसकी मिठास को बैलेंस करने के लिए हमने लाल मिर्च की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रखी है। तो मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके मिला लेंगे और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। तो पाँच से सात मिनट तक भूनने के बाद हम देखेंगे कि इसमें से तेल रिलीज़ होने लगा है और मसालों की भुनाई अच्छे से हो चुकी है। तो इसे एक बार चला लेंगे और इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे गाजर। तो हमने यहाँ पर 300 ग्राम गाजर ली और गाजर को छील कर इस तरह से काट लिया है। अगर कप के हिसाब से कटी हुई गाजर की क्वांटिटी बताऊँ तो ये दो कप जितनी है। और इसी के साथ हम इसमें एक कप मटर ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे। सो फ्रेंड्स, अभी सर्दियों का मौसम है तो आपको मार्केट में गाजर और मटर तो आसानी से मिल जाएंगे। तो आप इस सब्ज़ी को एक बार अपने घर पर ज़रूर बनाइएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगी। और रेसिपी ट्राई करने के बाद कमेंट बॉक्स में हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस ज़रूर से शेयर करें। और अब हमने इसमें आधा कप पानी ऐड कर दिया है और इसे अच्छे से मिला लेंगे। इसे कवर करके मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे।
तो अभी सब्जी को पकते हुए पाँच मिनट हुई है और अभी तक हमने इसे मीडियम फ्लेम पर पकाया है। तो आप देख सकते हैं कि इसमें जो पानी ऐड किया था वो सूखने लगा है। तो इसे एक बार चला लेंगे और अब हम इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे। तो फिर से कवर कर देंगे। गाजर और मटर के गलने तक हमने इसे लो फ्लेम पर 10 से 12 मिनट के लिए और पका लिया है। तो यहाँ पर सब्जी बन चुकी है। इस स्टेज पर हम इसमें एक टीस्पून नींबू का रस ऐड कर देंगे। नींबू का रस यहाँ पर टोटली ऑप्शनल है, अगर आप ना ऐड करना चाहें तो इसे स्किप कर दें। साथ ही में हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करके मिला लेंगे और सर्व कर लेंगे। तो खाने के लिए तैयार है गाजर और मटर की सब्जी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान, सिंपल और यूनिक रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।